हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल logic Pathshala में। तो आज से हम शुरू कर रहे हैं current affairs की मैराथन क्लास। बिल्कुल सही बात। तो current affairs 2022 के हमारे जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे पूरे साल के, उन हम इन मैराथन जो क्लास होंगी वो हम पार्ट वाइज करेंगे और उन सभी पार्ट में हम वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो धीरे धीरे करके आपको सभी पार्ट्स मिलते रहेंगे। हंड्रेड क्वेश्चन आपको एक पार्ट में मिलेंगे। सो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। अगर आप रिविज़न करना चाहते हैं पूरे साल का current affairs तो आप इन क्वेश्चंस को ज़रूर सॉल्व करें। pdf आप लोगों को जितनी भी pdf है वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएंगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अदरवाइज logic Pathshala 16 सर्च करेंगे तो आपको टेलीग्राम पर हमारा ग्रुप मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये जो क्लासेस हैं, मैं फिर से अगेन बोलूँगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं आपके current affairs रिवीजन पार्ट से। तो चलिए फिर शुरू करते हैं बिना देरी से। तो साथ ही साथ में आप लोग आंसर्स को मार्क करें जिससे कि आपका अच्छे से रिविज़न हो सके। फर्स्ट क्वेश्चन है, Jose Ramos Horta has been sworn as a fifth president of which country. तो जो जोस रमोस होर्टा है ये किस देश के पांचवें राष्ट्रपति के रूप में इन्होंने शपथ ली? तो कौन सी कंट्री है? इनमें से जो कंट्री है उसका नाम है ईस्ट तिमोर। मैं थोड़ा सा देखिए फास्ट स्पीड में चलूँगी because ये रिवीजन video है, जहाँ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन होगी वो सभी आपसे शेयर की जाएगी, तो इसलिए फ्रेंड्स अब देखो याद ऐसे कर सकते हो, जोश से जोश मन, जोश बना सकते हो कि हमारे अंदर देखिए अगर हम कोई भी चीज़ करना चाहते हैं तो एक जोश होना चाहिए, और वो कैसा होना चाहिए, मोर मोर मतलब ज़्यादा जोश होना चाहिए भाई, ऐसा नहीं कि बिल्कुल एकदम ठंडे से पड़ जाओ, अच्छा खासा जोश होना चाहिए ताकि आप काम को बेहतर तरीके से कर सको। तो मोर से आपका ईस्ट तिमोर हो जाएगा। तो friends, East Timorese independent fighter Nobel peace prize, मतलब इनको नोबेल पीस प्राइज़ भी देखिए दिया गया और ये कंट्री के फिफ्थ नंबर के जो है वो देश के पांचवें राष्ट्रपति बनी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, the scientist of which country have proposed a space project name जिसका क्या है, close by habitable expo exoplanet survey. तो ये जो स्पेस प्रोजेक्ट है ना, close by habitable exoplanet survey, ये किस कंट्री के जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने इसका प्रस्ताव रखा? तो इसका जो प्रस्ताव रखा है वो चाइना देश के साइंटिस्ट ने इसका प्रस्ताव रखा है। तो चाइना के साइंटिस्ट देखिए क्या करना चाहते हैं कि हमारा जो सोलर सिस्टम है उसके बाहर भी देखिए ऐसे प्लैनेट्स होंगे जो अर्थ की तरह होंगे, है ना। तो उन सभी प्लैनेट्स को खोजने के लिए जो है टेलीस्कोप्स को यूज़ किया जाएगा, उनका सर्वेक्षण करने के लिए ही इस स्पेस प्रोजेक्ट का जो प्रस्ताव है वो रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, where will be the annual meeting of the World Economic Forum be held in the year 2022। अब देखिए विश्व आर्थिक मंच की जो ये वार्षिक बैठक है ये कहाँ पर हुई? ये बैठक आपकी हुई दावोस स्विट्ज़रलैंड में। और इस बैठक का मेन उद्देश्य ये था कि जो भी चैलेंजेस हैं, जो इश्यूज़ हैं, जैसे पेंडेमिक को लेके हो गया, चाहे रशिया यूक्रेन वॉर को लेके हुआ, क्लाइमेट चेंज, इन सभी के बारे में, इन सभी इश्यूज़ को सॉल्व करना, इसके जो सॉल्यूशंस हैं वो खोजना इस मीटिंग का उद्देश्य था। और इंडिया की तरफ से इसमें अध्यक्षता किसके द्वारा की गई ये भी ध्यान रखिएगा, Piyush Goyal. A team of expert from Dash has installed the world highest weather station on Mount Everest. तो एक बताना है कि किस की एक विशेषज्ञों की एक पूरी टीम थी जिसने माउंट एवरेस्ट पर 8830 मीटर की ऊंचाई पर दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन जो है स्थापित किया है। तो ये स्थापित किया है नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी के जो एक्सपर्ट्स की टीम है उनके द्वारा इसे जो है स्थापित किया गया है। ये जो मेट्रोलॉजिकल फिनोमिना जितने भी होंगे उन सभी को ऑटोमेटिकली ये मेज़र करेगा। और द वेदर मॉनिटरिंग सिस्टम ये सोलर एनर्जी से पावर होगा। और जैसे मेट्रोलॉजिकल फिनोमिना मतलब क्या हो गया, जैसे कि एयर टेम्परेचर, विंड स्पीड हो गया, या डायरेक्शन, एयर प्रेशर हो गया, तो स्नो की जो सरफेस के ऊपर हाइट, वो सभी चीज़ों को क्या करेगा ये मापेगा। तो इस टीम को, ये पूरी जो टीम थी ना नेशनल ज्योग्राफिक सोसाइटी के एक्सपर्ट्स की जो टीम थी, इसको लीड किसने किया, बेकर पेरी, जो कि क्लाइमेट साइंटिस्ट हैं। Doctor Ramakant Shukla passed away in May 2022. In which year did he receive the Padma Shri? इनका देखिए मई में जो है निधन हुआ था इस साल, इन्हें किस वर्ष में पद्मश्री मिला? तो आंसर हो जाएगा 2013 में इन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। ऑल्सो देखिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था संस्कृत में, ये भी ध्यान रखिएगा, फॉर मामा जनानी के लिए 2018 में इन्हें मिला था। तो ज़्यादातर वैसे पद्मश्री से आपको क्वेश्चन पूछ लेंगे। Which of the following will open its first regional office in India at the Gujarat International Finance Tech City? यानी गिफ्ट सिटी में जो अपना पहला क्षेत्रीय कार्यालय है कौन जो है वो खोलेगा? तो इनमें से खोलेगा एनडीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है new species of non venomous snake, नाम दिया है इन्हें लेनरोल, discovered in which state? तो लेनरोल नामक एक गैर विषैले सांप की नई प्रजाति किस राज्य में खोजी गई? तो ये जो प्रजाति है फ्रेंड्स ये खोजी गई मिजोरम स्टेट में। विच ऑफ द फॉलोइंग जिसने लॉन्च किया इंडिया का पहला डेंटल हेल्थ इंश्योरेंस प्लान? तो भारत की पहली दंत स्वास्थ्य बीमा योजना किसने शुरू करी? Answer is PNB MetLife. तो देखिए सिंपल से क्वेश्चन है, इनको हम आराम से वन लाइनर फॉर्म में करते चलेंगे। आपको ध्यान रखना है कि किसके द्वारा किया गया, तो इससे आपको अच्छे से रिवीजन हो जाएगा।
Who has won the William E Colby Award for his military and intelligence writing? याद ज़रूर होगा आपको ये आंसर क्योंकि इंपॉर्टेंट अवार्ड है। तो विलियम ई कॉल्बी पुरस्कार किसने जीता? ये जीता वीजली मॉर्गन ने अपनी मिलिट्री और जो उनके इंटेलिजेंस राइटिंग है उसके लिए उनको ये जो अवार्ड है वो दिया गया। एक बुक थी the hardest place the American military adrift in Afghanistan Peach Valley, तो ये बुक जो है वो इनके द्वारा ही जो है लिखी गई है। नेक्स्ट है who has been reappointed as a managing director and chief executive officer of Paytm. Paytm के जो एम डी सी ओ फिर से अपॉइंट किए गए, उनका क्या नाम है? Answer is Vijay Shekhar Sharma. The first ever professional international boxing tournament of Bangladesh was held in which city? तो जो बांग्लादेश का पहला प्रोफेशनल जो अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी टूर्नामेंट है ये किस शहर में आयोजित किया गया? तो इसका आयोजन किया गया है ढाका में। अगला क्वेश्चन है who among the following has been elected as the new prime minister of Australia. बात करते हैं फ्रेंड्स ऑस्ट्रेलिया की, तो जो नए प्रधानमंत्री ऑस्ट्रेलिया में बने उनका नाम है एंथनी एल्बनीज और ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है Canberra. Who has become one of the youngest Indian mountaineer to climb the Everest base camp? तो जो एवरेस्ट बेस कैंप उस पे चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय पर्वतारोहियों में से कौन बने हैं? उनका नाम है Rhythm Mamania. Which state government has partnered with the World Economic Forum's Global Plastic Action Partnership to advance regional efforts to fight plastic pollution? तो देखिए प्लास्टिक प्रदूषण से लड़ने के लिए किस राज्य की सरकार ने जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है ना उनके साथ मिलकर भागीदारी करी है? तो ये पार्टनरशिप करी है फ्रेंड्स महाराष्ट्र सरकार ने। अगला क्वेश्चन है which state government has ordered 33% reservation for women among the outsourced employees in all its department. यानी अपने विभाग में जो भी आउटसोर्स कर्मचारी हैं उनमें महिलाओं के लिए 33% के आरक्षण का जो आदेश दिया है, ये आदेश दिया है फ्रेंड्स कर्नाटक की सरकार ने। Who has been appointed as a chief digital officer of Jet Airways? बात करें फ्रेंड्स जेट एयरवेज की, तो जो चीफ डिजिटल ऑफिसर बनी है उनका नाम क्या है? प्रभ शरण सिंह। तो जितने अपॉइंटमेंट्स होते हैं वैसे देखिए आपको अदर अलग वीडियोस में भी आप लोगों को सब अपॉइंटमेंट्स मिल गए हुए हैं, ट्रिक्स भी आपको बताए हुए हैं, यहाँ सिर्फ हम रिवाइज़ कर रहे हैं तो वन लाइनर में इन सभी को आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है who has been appointed as a new chief executive officer और managing director of Infosys limited. Infosys के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन बने हैं? Salil Parekh.
नेक्स्ट है India's one million all women ASHA workers were awarded and honoured by dash. Bharat की जो एक मिलियन महिला आशा कार्यकर्ता हैं उनको किस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जो है सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स उन सभी को डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने सम्मानित किया। Who has broken the world record in women's 400 meter freestyle swimming at the Australian Swimming Championship? तो महिलाओं की जो 400 मीटर फ्री स्टाइल तैराकी में विश्व रिकॉर्ड ब्रेक किया है, ये ब्रेक किया है अराइम टिटमस ने। नेक्स्ट है friends, which of the following has been crowned Premier League Championship for after a 3-2 win against Aston Villa? तो जो प्रीमियर लीग चैंपियनशिप हुई, सिंपल पूछा गया है कि ये किसने जीती? ये जीती मैनचेस्टर सिटी ने और इन्होंने डिफीट किसे किया ये भी ध्यान रखिएगा, एस्टन विला को इन्होंने थ्री टू से डिफीट करके ये चैंपियनशिप जीती। नेक्स्ट है who won thirty six Reykjavik Open 2022। तो फ्रेंड्स ये जो चैंपियनशिप है ये किसने जीती है? तो सही आंसर है रमेश बाबू प्रज्ञानंद ने चैंपियनशिप जीती है रेक्जाविक ओपन 2022। नेक्स्ट है who won the Spanish Grand Prix 2022। तो फ्रेंड जितनी भी देखिए ग्रैंड प्रिक्स हुई हैं इस पर आपको एक अलग वीडियो मिल गई है जिसमें ट्रिक्स से आपको पूरे साल की ग्रैंड प्रिक्स याद करवाई गई हैं, वो ज़रूर देखिएगा। आपको स्पोर्ट्स current affairs में भी मिल जाएगी और current affairs जो टॉपिक्स नाम से एक प्लेलिस्ट है उसमें भी आपको वीडियो मिल जाएगी ईजिली। तो बात हो रही है स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स की, ये जो जीती है वो मैक्स वर्स्टैपेन ने जीती है। अगला क्वेश्चन है India and dash sign an investment incentive agreement in Tokyo Japan. Bharat और किस देश ने टोक्यो जापान में एक इन्वेस्टमेंट यानी निवेश प्रोत्साहन समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो ये जो समझौता हुआ ये इंडिया और यूएसए के बीच में हुआ। अगला क्वेश्चन है what is the rank of India in the World Economic Forum's travel and tourism development index. तो भारत की जो इसमें रैंक रही, भारत इसमें रहा फिफ्टी फोर्थ प्लेस पे, और अगर हम टॉप पे बात करें तो जापान, यूएस, स्पेन इसमें टॉप लिस्ट में रहे हैं। तो इंडिया ने इसमें फिफ्टी फोर्थ प्लेस जो है वो हासिल करी है। अगला क्वेश्चन है which union minister has addressed the seventy fifth session of the World Health Assembly in Geneva. तो जेनेवा में विश्व स्वास्थ्य सभा के पिछहत्तरवें सत्र को किस केंद्रीय मंत्री ने संबोधित किया? आंसर है फ्रेंड जो हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं मनसुख मांडविया जी ने इसे संबोधित किया। अगला क्वेश्चन है which company has become the first company in India to trade domestic gas on Indian gas exchange. कौन सी कंपनी भारतीय गैस एक्सचेंज पर घरेलू गैस का व्यापार करने वाली पहली कंपनी बनी? सही आंसर क्या होगा? Oil and natural gas corporation limited. Next question है दिल्ली के जो नए लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी जो नए उपराज्यपाल अपॉइंट हुए, आप सभी जानते होंगे उनका नाम विनय कुमार सक्सेना।
नेक्स्ट है friends, dash has become the first Indian state to roll out drones in the health care sector. भाई स्वास्थ्य क्षेत्र में ड्रोन को रोल आउट करने वाला जो पहला राज्य बना वो कौन सा बना? तो वो बना फ्रेंड्स उत्तराखंड। देखिए ड्रोन की मदद से क्या होगा कि जो मेडिसिन है ना वो ऐसे इलाकों में जल्दी पहुंच, पहुंचा दी जाएगी जहां जाना मुश्किल होता है, तो इसमें ड्रोन्स काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched Sambhavam portal to hear the complaints of electricity consumers. तो जो भी बिजली उपभोक्ता हैं उनकी शिकायत की सुनवाई करने के लिए जो संभव पोर्टल है, इस पोर्टल को किसने लॉन्च किया? उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2021 के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, इस अवार्ड को इयाल अवार्ड के नाम से भी जानते हैं, तो इसके लिए किसे चुना गया? इस अवार्ड के लिए चुना गया है ए आर वेंकट चलपति को। नेक्स्ट है, who has become the first player to hit 700 fours in the history of Indian Premier League. तो आईपीएल के इतिहास में 700 चौके लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने? Answer is Shikhar Dhawan. तो पंजाब किंग्स के ओपनिंग जो बैटर हैं शिखर धवन, ये पहले प्लेयर बने जिन्होंने आईपीएल की हिस्ट्री में 700 चौके लगाए हैं, ये ध्यान रखिएगा। इसके बाद who has smashed the women's 100 metre hurdle national record for the second time in less than 2 weeks. दो सप्ताह से भी कम समय में इन्होंने दूसरी बार महिलाओं की 100 मीटर जो हर्डल रेस होती है उसमें एक नेशनल रिकॉर्ड ब्रेक किया और इनका नाम है ज्योति याराजी। नेक्स्ट है, which state has won the twelfth Hockey India sub junior women's national championship 2022। तो ये जो 12वीं चैंपियनशिप हुई है ये किस स्टेट ने जीती? तो ये जीती है हरियाणा ने। अगला क्वेश्चन है, देखिए एक्सरसाइज का नाम है बोंगो सागर। ये एक्सरसाइज जो है वो इंडियन नेवी और बांग्लादेश की नेवी के बीच में पोर्ट मोंगला बांग्लादेश में इसका आयोजन हुआ। अब क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सा एडिशन इसका आयोजित हुआ, तो एडिशन हमें ध्यान रखना है तीसरा। तो एक क्वेश्चन में आपको सब जानकारी मिल गई किस किस के बीच में हुई, इंडिया बांग्लादेश के, कहाँ पे हुई, पोर्ट मोंगला बांग्लादेश में, एडिशन कौन सा हुआ, तीसरा। What is the rank of Indian Air Force on the World Air Power Index in terms of the total fighting strength of the various air services of different nations of the world? तो जो हमारे इंडियन एयर फोर्स की रैंक है वर्ल्ड एयर पावर इंडेक्स में कौन से प्लेस पे है, तो वो है फ्रेंड्स थर्ड प्लेस पे। अगला क्वेश्चन है, किस आईआईटी ने पार्टनरशिप करी है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के साथ मिलके for the development of an indigenous hyperloop system. तो हाइपरलूप प्रणाली के लिए जो भागीदारी करी है ये आईआईटी मद्रास ने करी है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के साथ। और रेलवे मिनिस्टर कौन है हमारे, तो उनका नाम है अश्विनी वैष्णव।
Who launched the eighth edition of Swachh Survekshan 2023 under Swachh Bharat Mission Urban 2.0? तो स्वच्छ सर्वेक्षण का जो आठवां एडिशन है फ्रेंड्स, इससे इसका शुभारंभ किसने किया? तो मनोज जोशी ने इसका शुभारंभ किया। अगला क्वेश्चन है, which state government has cancelled the the Par Tapi Narmada river linking project. तो ये जो पार तापी नर्मदा नदी जोड़ने की परियोजना है इसको रद्द कर दिया किस सरकार ने? गुजरात की सरकार ने। In which state the fourth edition of state level Shirui Lily festival is starting? किस राज्य में जो शिरुई लिली महोत्सव है इसका चौथा संस्करण शुरू हुआ? ये संस्करण आपका शुरू हुआ मणिपुर स्टेट में। Who has been awarded the Sangeet Kalanidhi Award for the year 2021? 2021 के संगीत कलानिधि पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? आंसर इज तिरुवुरर वक्टवसलम को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अच्छा, यहाँ पे आपको देखिए हर ईयर के लिए दिया गया। अगर हम 2020 की बात करें तो नोटेड वोकलिस्ट जो है नेवली आर संत गोपालन इनको मिला। 2022 के लिए ये अवार्ड मिला है जी जे आर कृष्णन, जी जे आर विजय लक्ष्मी को। तो तीनों ईयर्स का हमें ध्यान रखना है 20, 21 और 22 के लिए। अगला क्वेश्चन है, who was honoured with the prestigious honorary child rights hero award 2022? तो प्रतिष्ठित मानद बाल अधिकार नायक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? इंडिया के अशोक दयाल चंद और घाना के जेम्स कोफी अनन, इन दोनों को जो है इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। देखिए इन्होंने ना अशोक दयाल चंद की बात करें, उन्हें अवार्ड क्यों दिया गया? For making aware about the rights of girls. तो अपने कैंपेन के थ्रू उन्होंने जो गर्ल्स के राइट्स हैं उनके बारे में देखिए काफ़ी अवेयरनेस फैलाई, चाइल्ड मैरिज के बारे में काफ़ी अवेयरनेस फैलाई। उसी के साथ अगर हम घाना के जेम्स कोफी अनन की बात करें तो उन्होंने भी चाइल्ड स्क्वाड जो एंगेज होता है फिश इंडस्ट्री में, जो बच्चों को इंगेज किया जाता है उसके खिलाफ अभियान इन्होंने चलाया, उसके लिए उनको ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट है प्रेसिडेंट, ये फॉर्मर प्रेसिडेंट अब आप लिख सकते हैं Ramnath Kovind ji inaugurated the national women legislatures conference in dash. तो इनके द्वारा जो राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन का उद्घाटन किया गया कहाँ पर? तिरुवनंतपुरम में। नेक्स्ट है किस राज्य की सरकार ने Kalaignarin all villages integrated agriculture development programme को शुरू किया? इस प्रोग्राम को शुरू किया तमिलनाडु की सरकार ने।
अगला क्वेश्चन है which state has adopted the electric vehicle policy for next five years. अगले पाँच वर्षों के लिए इलेक्ट्रिक वाहन नीति को किस राज्य की सरकार ने अपनाया है? राइट आंसर इज त्रिपुरा। अगला है the Olympic value education programme of the International Olympic Committee was launched in which state. तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का जो इंटरनेशनल ओलंपिक ये जो वैल्यू प्रोग्राम है किस राज्य में शुरू किया गया? इसे शुरू किया गया फ्रेंड्स उड़ीसा में, और ऐसा करने वाला ये पहला ही राज्य था। कौन किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया पर्सनल लोन प्रोडक्ट जिसका नाम है एक्सप्रेस क्रेडिट? जो भी सैलरी कस्टमर्स हैं उनको उनके डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म पर एक्सप्रेस क्रेडिट जो लॉन्च किया है ये एसबीआई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने इसे लॉन्च किया। Who has created history by becoming the first woman officer to join the Army Aviation Corps as a combat aviator? किस कॉम्बैट, किसने कॉम्बैट एविएटर के रूप में आर्मी एविएशन कॉर्प्स में शामिल होने वाली पहली महिला अधिकारी बनकर इतिहास रच दिया? इनका नाम ध्यान रखना है Abhilasha Barik. Who among the following has received an honorary officer of the Order of the British Empire? तो देखिए ये अवार्ड है Order of the British Empire, तो ये जो अवार्ड है ये किससे प्राप्त हुआ है? आंसर इज किशोर जाया रमन को। Who has won the prestigious Vasvik Industrial Research Award for the year 2020? 2020 के लिए प्रतिष्ठित वासविक औद्योगिक अनुसंधान पुरस्कार किसने जीता? डॉक्टर ए गोपाल कृष्णन ने। अगला क्वेश्चन है अ न्यू बुक जिसका नाम है listen to your heart the London adventure, ये बुक किसने लिखी है? तो लिसन टू योर हार्ट ये बुक लिखी है रस्किन बॉन्ड ने। तो बहुत ही फेमस ऑथर हैं और बुक भी बहुत ही ज़्यादा फेमस है लिसन टू योर हार्ट। तो आपके हार्ट के साथ जब बॉन्ड अच्छा होगा तब आप उसकी ज़्यादा सुनेंगे। तो ऐसा आप ऐसे कर सकते हैं कि हार्ट के साथ अपना बॉन्ड ज़्यादा बना के रखें, तो बॉन्ड से हो जाएगा रस्किन बॉन्ड। अगला क्वेश्चन है the Indian para badminton team has won dash at the first Bahrain para badminton international championship. तो टोटल देखिए भारतीय टीम ने जो इसमें मेडल्स जीते हैं वो किसने जीते? तो आंसर हो जाएगा 23 मेडल, जिसमें से 7 गोल्ड, 3 सिल्वर और 13 थे ब्रॉन्ज मेडल। तो अलग-अलग भी ध्यान रखना, टोटल मेडल जीते 23। Who inaugurated India's biggest drone festival Bharat drone Mahotsav 2022 और कहाँ पर इसे इनॉग्रेट किया गया? न्यू दिल्ली में। तो जो इंडिया का सबसे बड़ा बिगेस्ट ड्रोन फेस्टिवल है इसे इनॉग्रेट किया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने।
Who inaugurated India's first lavender festival in Bhaderwah Jammu Kashmir? तो ये तो मैंने आपको बहुत बार देखिए रिवाइज कराया है कि जम्मू कश्मीर के भद्रवाह में जो पहला लेवेंडर महोत्सव है इसका उद्घाटन किया है जितेंद्र सिंह जी ने। Who among the following has been sentenced to life imprisonment in terror funding case? कि टेरर फंडिंग मामले में आजीवन कारावास की सज़ा किसे सुनाई गई? तो किसे सुनाई गई? आंसर is Yasin Malik को। Who became the first Indian woman to scale Mount Everest without supplementary oxygen? तो बिना किसी ऑक्सीजन के सहायता से देखिए इन्होंने माउंट एवरेस्ट को फतेह किया और पहली भारतीय महिला बनी। इनका नाम क्या है? पियाली बसक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which has become the first metro city in India जिसने बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर शुरू किया? तो इसको प्राप्त करने वाला जो पहला मेट्रो शहर बन गया वो कौन सा है? Kolkata. Which state has bagged the prestigious Star of Governance Skoch Award in Education? तो किस राज्य ने प्रतिष्ठित Star of Governance Skoch Award in Education जीता? ये अवार्ड जीता है किसने? वेस्ट बंगाल सरकार ने। Which state has become the second state to recognize the community forest resource rights inside a national park? तो नेशनल पार्क के अंदर ही सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को मान्यता देने वाला जो दूसरा राज्य बना है ये कौन सा है? आंसर is Chhattisgarh. अगला वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि Hindi novel Tomb of Sand के लिए इंटरनेशनल बुकर प्राइज किसने जीता? तो वेरी इंपॉर्टेंट है, ये जीता किसने? गीतांजलि श्री ने। Who has been appointed the new president of the Athletes Committee of the International Boxing Association? तो इसकी जो एथलीट समिति है उसके नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? राइट आंसर हो जाएगा लवलीना बोरगोहेन को अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की एथलीट समिति के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। अगला क्वेश्चन है हमारा, who has been elected as the first Dalit female mayor in London council? तो पहली जो दलित महिला मेयर के रूप में चुनी गई उनका नाम है मोहिंदर के मिधा। अगला हमारा क्वेश्चन है, थोड़ा क्वेश्चन छुप गया, मैं आपको बता देती हूँ। देखिए फुटबॉल जो टूर्नामेंट है हीरो इंडिया वुमेन्स लीग 2022 का खिताब किसने जीता? ये खिताब जीता है गोकुलम केरला एफसी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इंडियन आर्मी के जो vice chief of army staff यानी जो नए जो वाइस चीफ बने हैं वो कौन है? तो उनका नाम है friends B S Raju. Indian army की बात करें, इंडियन आर्मी की स्टेब्लिशमेंट फर्स्ट अप्रैल 1895 को हुई, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। चीफ जो है हमारे आर्मी स्टाफ के वो है मनोज पांडे और वाइस चीफ कौन है? B S Raju. Indian army day मनाया जाता है 15 जनवरी को।
अगला क्वेश्चन है the government of Telangana state, उन्होंने एक एमओयू साइन किया किस मल्टीनेशनल कंपनी के साथ मिलके to take advantage of digital economy to youth and women entrepreneurs. तो तेलंगाना की सरकार ने इसके लिए जो एमओयू साइन किया है वो गूगल के साथ किया। गूगल जो कि एक यूएस की मल्टीनेशनल कंपनी है, इसके स्टेबलाइजमेंट हुई 1998 में और हेडक्वार्टर है इसका कैलिफोर्निया में। अगला क्वेश्चन है who has won the prestigious Whitley Gold Award 2022? Important mark करें तो ये अवार्ड किसने जीता? राइट आंसर हो जाएगा चारुदत्त मिश्रा ने ये अवार्ड जीता है। उन्हें ये अवार्ड देखिए दिया गया है। तो conservation and recovery of big cat species, जो लेपर्ड जिसे हम कहते हैं, उनकी कंजर्वेशन और उनकी रिकवरी में काफ़ी उनका योगदान रहा है, काफ़ी इन्वॉल्व रही हैं उसमें, उसके लिए इनको ये अवार्ड दिया गया। अगला क्वेश्चन है इंटरनेशनल लेबर डे यानी अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? और ये एग्जाम में बहुत पूछते हैं, फर्स्ट ऑफ मई को मनाया गया और इसकी जो थीम रही वो थी work together to build up positive safety and health culture. अगला क्वेश्चन है which medal has been won by Indian player PV Sindhu in the badminton tournament Asia championship? तो पीवी सिंधु ने एशिया चैंपियनशिप 2022 में कौन सा मेडल जीता? इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। और ये हुई कहाँ पे थी चैंपियनशिप? मनीला, फिलीपींस में। Who has been honoured with the highest diplomatic award? Award का नाम है जोश ग्रेगोरियो पेस सोल्डन 2022 और पेरू की सरकार के द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। तो ये किस अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? आंसर इज आर्देशिर बी के दुबाश को ये अवार्ड दिया गया। अगला क्वेश्चन है on which day the central government has announce to celebrate Ujjwala Diwas every year for clean fuel better life. हर एक साल जो उज्ज्वला दिवस मनाने की घोषणा की गई है वो किस दिन की गई है? फर्स्ट मई को। क्योंकि देखिए उज्ज्वला स्कीम जो है वो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के द्वारा फर्स्ट मई 2016 को उत्तर प्रदेश के बलिया डिस्ट्रिक्ट से इसको शुरू किया गया था। इस स्कीम के तहत एक टारगेट सेट किया गया कि जो एलपीजी कनेक्शंस हैं वो प्रोवाइड किए जाएंगे, जो भी बीपीएल फैमिलीज़ हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन फैमिलीज़ हैं, उसमें जो वुमेन मेंबर्स हैं उनको एलपीजी कनेक्शन जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा इस स्कीम के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है who has become the new MD and CEO of Shivalik Small Finance Bank? तो इसके जो नए एमडी और सीईओ बने हैं उनका नाम क्या है? आंसर इज अंशुल स्वामी। अगला क्वेश्चन है the world first taxi flying airport Urban Air One Vertiport has been build in which country? तो ये दुनिया का जो पहला टैक्सी उड़ान हवाई अड्डा है किस देश में बनाया गया है? तो इसे बनाया गया है फ्रेंड्स इंग्लैंड में और इससे क्या होगा, देखिए जो सिटीज़ की कनेक्टिविटी है और वो बेटर और बहुत ही ज़्यादा ईजियर हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है when was world tuna day 2022 celebrated. बात करते हैं विश्व ट्यूना दिवस की, तो ये आपका सेलिब्रेट होता है सेकेंड ऑफ मे को और इसकी थीम रही आर ट्यूना और heritage. The central government has changed the name of Mian ka Wada railway station in Rajasthan to what new name? तो जो मियाँ का वाड़ा रेलवे स्टेशन है इसका नाम बदलकर अब नया नाम क्या हो गया है? तो आंसर है Mahesh Nagar halt. Which state government जिसने अप्रूव किया इंडिया का पहला gene bank project for the conservation of genetic resources. तो जो भी देखिए आनुवांशिक संसाधन है उनके संरक्षण के लिए भारत की पहली जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी है किसने? महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट ने। Where has India's first coarse grain operated green field grain based ethanol plant inaugurated? तो ये ग्रीन फील्ड अनाज आधारित जो इथेनॉल संयंत्र है इसका उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? राइट आंसर इज बिहार में एक जगह है पूर्णिया जहाँ पे इसका उद्घाटन किया गया। अगला क्वेश्चन है खेलो मास्टर्स नेशनल गेम्स 2022 ये कहाँ पर शुरू हुए? तो ये गेम्स जो शुरू हुए हैं ये न्यू दिल्ली में स्टार्ट हुए। The game is organised by Foundation of India. The brand ambassador of this competition will be the Indian wrestler the great Khali. तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बन सकता है कि जो इस कंपटीशन के ब्रांड एम्बेसडर हैं वो कौन है? The great Khali. Who has won the title of seventy fifth coveted Santosh Trophy 2022? इसे Hero senior national football championship भी कहते हैं और ये खिताब किसने जीता? ये खिताब जीता है फ्रेंड्स केरल की टीम ने। ये जो टूर्नामेंट है 1941 में शुरू हुआ था इंडियन फुटबॉल एसोसिएशन के द्वारा और इस बार जो इसका सेवेंटी फिफ्थ एडिशन हुआ ये कहाँ पे हुआ ये भी ध्यान रखिएगा, केरला में। Who has become the new adviser of Prime Minister Narendra Modi? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के जो नए सलाहकार बनी हैं उनका नाम है Tarun Kapoor. For which company the biggest initial public offer in Indian history has been launched? किस कंपनी के लिए भारतीय इतिहास का सबसे बड़ा जो आईपीओ है वो लॉन्च किया गया? किस कंपनी के लिए? तो कंपनी का नाम है life insurance corporation of India, जिसकी शुरुआत हुई फर्स्ट सितंबर 1955 में। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई महाराष्ट्र, चेयरमैन है इसके एम आर कुमार। अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड अस्थमा डे, विश्व अस्थमा दिवस जो है कब मनाया जाता है? सही आंसर है थर्ड ऑफ मे को विश्व अस्थमा दिवस मनाया जाता है। देखिए हर साल थर्ड ऑफ मे को नहीं होता, जो भी मई महीने का पहला ट्यूसडे होता है उस दिन आपका वर्ल्ड अस्थमा डे होता है। अस्थमा के बारे में, उसके बारे में एजुकेट करने के लिए इस दिवस को मनाते हैं और थीम रही इसकी reducing the asthma care gap.
अगला क्वेश्चन है where will the health summit 2022 be organised? स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? राइट आंसर इज गुजरात के केवड़िया में। और फ्रेंड्स, यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री जो मिनिस्टर हैं मनसुख मांडविया जी, उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस की अध्यक्षता करी। इसका मेन उद्देश्य ये था to control the cases of corona and to promote the vaccination campaign. अगला क्वेश्चन है which vehicle manufacturer has launch the first pure electric vehicle और इसका नाम रखा गया अविन्या। पहला शुद्ध इलेक्ट्रिक वाहन अविन्या को किस मैन्युफैक्चरर जो कंपनी है उसने लॉन्च किया? तो इसे लॉन्च किया है टाटा मोटर्स ने। टाटा मोटर्स जो कि एक इंडियन ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरर कंपनी है, इसकी शुरुआत हुई 1945 में। हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र। प्रेसिडेंट है इसके Natarajan Chandrasekaran. Where has Prime Minister Narendra Modi ji inaugurate the first Semicon India conference 2022? इस कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? बेंगलोर कर्नाटका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है I W F junior world weight lifting championship के इतिहास में पहले इंडियन प्लेयर जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता, तो पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने? आंसर इज हर्षादा शरद गरुण। कौन सा मेडल जीता ये भी ध्यान रखिएगा, gold. According to the air consultancy firm Official Airlines Guide, which has become the world second busiest airport? तो दूसरा जो बिजिएस्ट एयरपोर्ट है वो है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि है न्यू दिल्ली में। अगर हम सबसे बिजिएस्ट यानी सबसे व्यस्ततम हवाई अड्डों में पहली की बात करते हैं तो वो है Hartsfield Jackson Atlanta international airport जो कि है जॉर्जिया में, और दूसरे नंबर पे है न्यू दिल्ली का Indira Gandhi international airport. What is the rank of India in the world press freedom index जिसको विदाउट बॉर्डर्स ने रिलीज़ किया? इस इंडेक्स में भारत जो रहा है वो 150 यानी 150 नंबर पे रहा। पहले प्लेस पे है नॉर्वे, उसके बाद डेनमार्क, देन स्वीडन। इसको विदाउट बॉर्डर्स ने जारी किया जिसका हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस में। Who has become the new chairperson of the Central Board of Direct Taxes? CBDT के अध्यक्ष कौन बने हैं? Answer is Nitin Gupta. CBDT की स्थापना फर्स्ट जनवरी 1964 में हुई, हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। अगला क्वेश्चन है where is international fire fighters day 2022 celebrated? ये दिवस मनाया जाता है आपका फोर्थ ऑफ मई को, और जो भी फायर फाइटर्स हैं देखिए उनको थैंक यू कहने के लिए, क्योंकि वो अपनी लाइफ को रिस्क में डालकर लोगों की लाइफ को सेव करते हैं आग से, तो उनको थैंक यू, उनको ऑनर करने के लिए ये दिवस सेलिब्रेट करते हैं।
Which university has topped the medal tally of Khelo India University Games 2021? इसकी मेडल टैली में पहले नंबर पे रही है बेंगलुरु की जैन यूनिवर्सिटी, सबसे ज़्यादा मेडल्स दिए। वेन्यू रहा इसका बेंगलुरु कर्नाटका में और एडिशन रहा इसका सेकंड। अगला क्वेश्चन है मुख्यमंत्री मितान योजना, ये किसने शुरू किया? तो छत्तीसगढ़ की सरकार ने इस योजना को शुरू किया। राज्य सरकार की जो भी गवर्नमेंट सर्विसेज है उनका लाभ उठाने के लिए इस योजना को शुरू किया गया। Where was the second India Nordic summit 2022 held? तो कहाँ पे हुआ ये आपका सम्मेलन हुआ फ्रेंड्स डेनमार्क में। और एडिशन भी ध्यान रखिएगा, इंडिया की तरफ से इसमें पार्टिसिपेट किया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। फुटबॉल लीग है स्पेनिश ला लीगा, इसका टाइटल किसने जीता? Right answer is Real Madrid FC ने। विश्व का सबसे लंबा जो ग्लास ब्रिज है और इसे नाम दिया वाइट ड्रैगन, ये किस देश में खोला गया है? तो ये खोला गया है फ्रेंड्स वियतनाम में। ये जो ब्रिज है इसका फ्लोर बना है फ्रेंच में जो टेम्पर्ड ग्लास है उससे इसका जो फ्लोर है पूरा कांच का वो बनाया गया। किस राज्य ने जो जेल के प्रिजनर्स हैं उनके लिए एक जीवला नामक एक लोन स्कीम शुरू करी? तो इस लोन स्कीम को शुरू किया है फ्रेंड्स महाराष्ट्र की सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे, ये कब मनाती हैं? तो विश्व हाथ स्वच्छता दिवस 5 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट है according to the report released by registrar general of India, कौन सी स्टेट या यूटी में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट सेक्स रेशियो है 2020 के अकॉर्डिंग? तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है फ्रेंड्स? लद्दाख में, आप देख सकते हैं 1104, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, देन है अंडमान निकोबार। अगला क्वेश्चन है विच सिक्योरिटी फोर्स जिसने लॉन्च किया है एक स्पेशल ऑपरेशन जिसका नाम है operation Satark to stop smuggling from trains. तो ट्रेन में तस्करी को रोकने के लिए जो ऑपरेशन सतर्क है इस अभियान को चलाया है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स सर्विस। अगला क्वेश्चन है who has released the state of the world forest report 2022 about the state of forest around the world. तो इस रिपोर्ट को किसने जारी किया? फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का, देखिए वर्ल्ड स्नूकर जो चैंपियनशिप है इसका टाइटल किसने जीता? तो इस चैंपियनशिप का खिताब जीता है रोनी ओ सुलिवन ने। तो आज के हमारे मैराथन की जो पहली क्लास थी फ्रेंड्स उसमें हमने 100 क्वेश्चंस कवर कर लिए हैं। आगे आपको काफ़ी सारी वीडियोस मिलेंगी तो उन वीडियोस को भी आप लोग ज़रूर देखेंगे, जल्द ही आपको प्रोवाइड की जाएगी। कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका रिवीजन कैसा रहा और इस तरीके की जो वीडियोस आपको कितना हेल्पफुल करते हैं, आप अपने हमें फीडबैक भी दे सकती हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.